एपिसोड के स्टार्टिंग में दादी गावजई से शादी के बारे में क्या सोचती हो पूछते हैं। गावजई कहती है ये सब मैं अपने फैमिली को बताऊंगी। दादी उसकी ग्रुप के लिए माफ़ी मांगते हैं, कस्टमाइजेशन ग्रुप अच्छे से नहीं चल रही थी, इसलिए वो सोचे हैं कि वो लोग दूसरे डिपार्टमेंट के साथ में काम करेंगे।
इसलिए इन
इनलाय और गोल्ड ग्रुप में से किसी को भी चॉइस कर सकती हो, लोग डिस्कस कर लेना फिर मुझे बताना।
तुम
वो दोनों ग्रुप में से किसे चॉइस करेगी सोच रही थी। एक डिपार्टमेंट में उसकी आंटी है और एक में यूजी था।
उस
उसके आंटी आते हैं और उसे लेकर तुम गोल्ड ग्रुप में काम करोगी पूछते हैं तो वो कुछ भी नहीं बोलती है और मैं सोच रही हूँ कहती है। अगले सीन में गावजे जब अपने ग्रुप के पास जाती है सब उससे पूछते हैं चेयर वुमेन क्या बोले, हमारा ग्रुप क्या बंद होने वाला है, तो वो कहती है हम रह सकते हैं।
है
ये सुनकर सब बहुत खुश हो जाते हैं। रात में वो घर जाती है।
है
यूजी उससे कहता है तुम हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो जाओ, तो वो उससे कहती है मैं अभी तक नहीं सोची हूँ, इसलिए वो उससे कहता है तुम अपने फ्यूचर हस्बैंड को नहीं बल्कि मेरे दुश्मन को चुनने जा रही हो। वो अब क्या करेगी सोच रही थी। अगले दिन गावजे के आंटी और यूजी दोनों ही उसको अपने ग्रुप में लाना चाहते थे और दोनों ही उसे एडवाइस देते हैं। दादी उससे पूछते हैं तुम्हारी ओपिनियन क्या है, तो वो कहती है मैं अपने ग्रुप के साथ में डिस्कस की, हम चाहते हैं कि गोल्ड ग्रुप में काम करें। ये सुनकर यूजी हैरान था। वो कहती है उनका प्रोडक्ट और गोल्ड ग्रुप का प्रोडक्ट सेम स्टाइल रहती है, इसलिए वो गोल्ड ग्रुप को चॉइस की थी।
है
पर यूजी बहुत गुस्से में था और वहाँ से जा रहा था।
था
दादी उससे रोकते हैं और उससे पूछते हैं क्या तुम उससे नाराज हो, तो वो कहता है नहीं, मैं उसके डिसीजन की रिस्पेक्ट करता हूँ।
है
दादी उसे समझाते हैं उनकी ग्रुप और gold group same style product बनाते हैं, इसीलिए वो लोग उस ग्रुप को चॉइस किए। वो उनसे बात करके चला जाता है।
वो
गावजे उसका वेट कर रही थी, वो आता है तो वो उसके पास जाती है।
है
यूजी गुस्से में था और उसे कहता है क्या तुम नहीं जानती हो मेरा और स्टेप मॉम की रिलेशनशिप कैसी है, तुम सब जानती हो, फिर भी तुम उनके साथ में काम करोगी बोलकर बहुत गुस्से में था। गावजे उसे समझाने की कोशिश करती है फिर भी वो बहुत गुस्से में था। वो अब कैसे क्या करेगी सोच रही थी।
था
अगले सीन में यूई गाहवी की प्रोडक्ट के बारे में बात करने के लिए जाता है।
उन्हें
उन्हें बहुत सारे ऑर्डर मिले हैं पर फैक्ट्री में वर्कर कम है, इसीलिए वो जल्द ही बना नहीं पा रहे हैं। वो चाहता था कि और नया वर्कर काम करे, तो दादी उससे बोलते हैं न्यू वर्कर लेने से वो लोग प्रैक्टिस करेंगे और ट्रेनिंग करेंगे, जल्द ही नहीं हो पाएगी बोलकर उसे समझाते हैं।
काम
वो तुम्हें भी रेडी कर रहे हैं, लेकिन इस प्रॉब्लम की वजह से उन्हें लगता है कि तुम एक बिजनेस लीडर के रूप में इम्पोर्टेंट क्षमता और फ्यूचर में आगे देखने वाले एबिलिटी खो रहे हो। यूई आप सही बोल रहे हैं बोलकर वहां से चला जाता है। गाहवी आकर उससे पूछती है दादी क्या बोले, तो वो कहता है वो नहीं माने।
है
ये सुनकर वो सैड हो जाती है, ये सब गावजे की वजह से हो रहा है कहती है। अगले सीन में यूजी बहुत सैड था और यानकई को सब बताता है।
है
फिर वो रात में ड्रिंक करके घर जाता है। गाओजे दोनों के लिए वेडिंग रिंग डिजाइन बनाई थी और उसे दिखाती है, पर वो उसकी स्टेप मॉम को चॉइस की थी, इसलिए वो बहुत गुस्से में था और उसे कहता है मुझे शांत करा रही हो, ठीक है हम दोनों मेरे फैमिली से कब मिले?
तुम तो
वो कहती है ये बहुत जल्दी हो रहा है, मैं अभी तक रेडी नहीं हुई हूँ। यूजी उसे कल दादी से मिलने के लिए जाएंगे बोलता है। अगले दिन दोनों जब मिलने के लिए जाते हैं उसकी आंटी को देखकर वो बहुत डर जाती है, पर यूजी उसके तरफ से बात करता है। खाने टाइम यूजी कहता है मैं गाओजे को एक ग्रैंड मैरिज पार्टी देना चाहता हूँ। गाओजे मना करती है तो दादी तुम्हारी फैमिली से बात करो बोलते हैं। यूजी रुईहुआ एनिवर्सरी के दिन शादी करेंगे बोलता है, इसलिए दादी गाओजे की आंटी को प्रिपेयर करने के लिए बोलते हैं। तुम यूजी की मम्मी हो तो वो मान जाते हैं और गाओजे से पूछते हैं क्या तुम इसके बारे में क्लियरली जानती हो।
तुम
यूजी गुस्सा हो रहा था तो गाओजे उसे रोकती है और उनसे बात करती है।
है।
अगले दिन मीटिंग में दादी यूजी को बोर्ड मेंबर बनाते हैं। ये सुनकर यूई गुस्से में था, उसे मेंबर बनने के लिए पाँच साल लगा लेकिन यूजी एक साल में ही बन गया। अगले सीन में दादी यूजी को एक सच बात बताते हैं, तुम्हारे पापा और स्टेप मॉम की शादी हुई, उन्हें उम्मीद थी कि वो तुम्हारे पापा से अच्छे से बिहेव करे और उन्हें बेहतर लाइफ जीने में हेल्प कर सकती है, इसलिए उनके पास तुम्हें अब्रोड भेजने के अलावा और कोई चारा नहीं था।
इस
वो नहीं चाहते थे कि तुम ऐसे माहौल में बड़े हो और उससे माफी मांगते हैं। ये सब सुनकर यूजी सैड हो जाता है। स्टेप मॉम आकर यूजी से माफी मांगते हैं तो यूजी गुस्सा हो जाता है और दादी से कहता है आप उनको बचाने के लिए ये सब बोल रहे हैं।
हैं।
दादी उसे चुप रहने के लिए बोलते हैं और उससे कहते हैं तुम्हारी मम्मी प्रेग्नेंट हो गई और तुम्हारे पापा से शादी करने के लिए जिद करने पर वो शादी करवा दी, पर वो गलत किए, तुम्हारी मम्मी यहाँ पर फिट नहीं हुई।
तुम है।
ये सब सुनकर यूजी बहुत गुस्से में था।
ये था।
अगले सीन में दादी कस्टमाइजेशन ग्रुप जाते हैं और मास्टर जेंग से यूजी के बारे में बात करते हैं, इसलिए वो गाओजी को कॉल करके उससे अच्छे से बात करने के लिए बोलते हैं। यूजी जब घर आता है तो वो उसके पास जाती है और उसे गले मिलती है।
है।
यूजी उससे क्या हुआ है पूछता है तो गाओजी उससे आज तुम्हारा दिन कैसा गया पूछती है। वो ठीक ही बोलता है पर दादी उससे जो भी बताए थे उसके बारे में सोचकर सैड था।
था।
गाओजी भी उसे अपनी आंटी के बारे में कुछ भी नहीं बताई थी और वो उससे कैसे बात करे सोच रही थी। आज यूजी सैड था इसलिए वो उससे आज कुछ भी नहीं बताएगी सोचती है।
थी। है।
अगले सीन में यूई ड्रिंक कर रहा था तभी वहाँ पर गाहवी जाती है और दोनों बात कर रहे थे।
थे।
गाहवी गाओजे और यूजी के बारे में बोल रही थी तो वो उससे कहता है मैं नहीं चाहता कि तुम उस टाइप के आदमी के पास जाओ, मैं जानता हूँ कि तुम उसे पसंद करती हो पर मैं तुम्हारे साथ में हूँ।
हो।
उस रात के बाद में ये पहली बार है जब मैं किसी को पसंद किया हूँ और मैं किसी का पीछा करना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम उसके पास जाओ।
और
गाहवी उससे रोकती है और मैं तुम्हें पहले ही बताई थी कि हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हुआ है बोलकर जा रही थी।
थी।
यूई उससे रोकता है और कहता है क्या वो बस एक एक्सीडेंट था, उसमें क्या जरा सा भी प्यार नहीं था।
था।
गाहवी बहुत गुस्से में थी और वहाँ से जा रही थी तो यूई उसे बताता है यूजी गावजे को फैमिली से मिलवाने के लिए लेकर आया था और वो दोनों शादी कर रहे हैं।
है।
ये सिचुएशन लगभग हो चुकी है, तुम्हारे पास कोई भी उम्मीद नहीं बची है, मैं तुम्हारी वेट कर रहा हूँ।
ये है। है।
पर वो उस पर बिलीव नहीं करती है और हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हो सकता है बोलकर चली जाती है।
है।
यूई सैड हो जाता है और यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाती है। Thank you for watching.